नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand ट्रेन हादसे में दो यात्रियों की मौत 18 घायल। Jharkhand के चक्रधरपुर रेल मंडल के राजखरतवा और बड़ा बाम्बो स्टेशन के बीच पोटोबेड़ा गाँव के पास मंगलवार सुबह तीन बजकर तैंतालीस मिनट पर हावड़ा से मुंबई जा रही हावड़ा मुंबई मेल बेपटरी हो गई। बेपटरी होने के बाद ट्रेन की बोगियाँ बगल के ट्रैक पर खड़ी मालगाड़ी से जाकर टकरा गई। रेलवे के अनुसार इस हादसे में दो यात्रियों की मौत हो गई, जबकि आठ यात्री घायल हैं। वहीं प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक घायलों की संख्या 22 है, जबकि बचाव कार्य में जुटे ग्रामीणों का कहना है कि उन्होंने तिरपन घायलों को ट्रेन से बाहर निकाला है। सूचना मिलते ही दक्षिण पूर्व रेलवे जीएम अनिल कुमार मिश्रा और डीआरएम समेत कई अधिकारी मौके पर पहुँचे। जीएम ने मृतकों को 10-10 लाख और घायलों को 50-50 हजार मुआवजा देने की घोषणा की है। वहीं Jharkhand सरकार की ओर से मृतक के परिजनों को दो दो लाख और घायलों को पचास पचास हजार रुपये सहायता राशि मंगलवार को ही मुहैया करा दी गई। लोको पायलट का इलाज टाटा मेन हॉस्पिटल में चल रहा है। बता दें, हादसे में मृत दोनों यात्री राउरकेला के निवासी थे। इनमें तीस वर्षीय पी विकास बसंती कॉलोनी और 45 वर्षीय अजीत सामल मालगोदाम सरदार बस्ती के निवासी थे। Jharkhand में ठनका की चपेट में आने से 10 लोगों की मौत। Jharkhand में मंगलवार को अलग अलग जिलों में ठनका की चपेट में आने से 10 लोगों की मौत हो गई है। वहीं दर्जन भर लोग जख्मी हो गए हैं। मृतकों में छह रांची, दो चतरा और एक एक लोहरदगा और गुमला के हैं। रांची में वज्रपात से जिन छह की जान गई है, उनमें तीन मांडर, दो चान्हो और एक रातू का निवासी था। वहीं लोहरदगा में जिस व्यक्ति की मौत हुई है, वे मनरेगा में सोशल ऑडिटर थे। जानकारी के अनुसार रांची के मांडर प्रखंड के कैम्बो में वज्रपात से दो लोगों की मौत हो गई, जबकि चार लोग घायल हो गए हैं। सभी धान रोपनी की तैयारी करने खेत गए थे। इसी प्रखंड के बस्की में भी खेत में काम के दौरान एक युवक की मौत हो गई है, वहीं एक अन्य जख्मी हो गए हैं। इधर चान्हो के लुंडरी में एक महिला की मौत हो गई और दो घायल हो गए हैं। वहीं इसी थाना क्षेत्र के काजांगी में एक किसान की मौत हो गई है। Jharkhand में सुखाड़ को लेकर सरकार करेगी विशेष व्यवस्था मंत्री। Jharkhand बीस के मानसून सत्र के तीसरे दिन मंगलवार को सदन में अनुपूरक बजट पर चर्चा हुई। चर्चा के बाद भाजपा विधायकों की गैर मौजूदगी में अड़तालीस सौ तैंतीस पॉइंट तीन नौ करोड़ का अनुपूरक बजट ध्वनि मत से पारित हो गया है। बजट में सरकार की ओर से उत्तर देते हुए वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि सुखाड़ का यह तीसरा साल चल रहा है। इस स्थिति को देखते हुए सरकार इस बार विशेष व्यवस्था करेगी। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार ने 125 यूनिट से बढ़ाकर 200 यूनिट फ्री बिजली देने का फैसला लिया है। इसके लिए राशि की जरूरत है। बिजली मीटर लगाने की प्रक्रिया जारी है। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत भी करीब 45 लाख महिलाओं को हर माह एक हजार रुपये देना है। इसके लिए आठ सौ बहत्तर करोड़ रुपए की जरूरत है। वहीं प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में केंद्रांश के समरूप राज्यांश के तहत पैसा देना है। इन कार्यों के लिए ही अनुपूरक बजट लाया गया है।
Jharkhand के सभी स्कूलों में एक सप्ताह तक पहुंचेगी किताबें। Jharkhand के पहली से बारहवीं तक के सभी छात्र छात्राओं को एक सप्ताह में पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध करा दी जाएगी। पहली से दसवीं के तीन फीसदी और ग्यारहवीं से बारहवीं के चालीस फीसदी बच्चों को ही किताबें उपलब्ध करानी जानी है। Jharkhand विधानसभा में इसकी घोषणा शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम ने की है। वे भाजपा विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा के अल्पसूचित प्रश्न का जवाब दे रहे थे। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि पहली से बारहवीं के छियालीस लाख तीस हज़ार चार सौ पचहत्तर छात्र छात्राओं में पैंतालीस लाख छः हज़ार आठ सौ पैंतालीस बच्चों को किताबें उपलब्ध करा दी गई है। वहीं ग्यारहवीं बारहवीं के आठ लाख सत्तर हज़ार चार सौ इक्यावन छात्र छात्राओं में से पाँच लाख तेईस हज़ार दो सौ सत्तर को पाठ्य पुस्तकें दी जा चुकी है। उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने की वजह से भारत निर्वाचन आयोग द्वारा आचार संहिता समाप्ति के बाद पाठ्यपुस्तक वितरण का निर्देश मिला था। Jharkhand के नौ जिलों में मानसून में सुधार। Jharkhand के नौ जिलों में मानसून में थोड़ा सुधार हुआ है। राजधानी समेत इन जिलों में बारिश में कमी का प्रतिशत पैंतीस फीसदी के करीब है। इनमें सरायकेला, गोड्डा, साहेबगंज, सिमडेगा, रांची, लातेहार, खूंटी, धनबाद और बोकारो जिले शामिल हैं। इन नौ जिलों में सरायकेला में महज पच्चीस फीसदी ही कमी है, जबकि इन नौ जिलों में खूंटी और बोकारो में सैंतीस फीसदी कम बारिश हुई है। वहीं राज्य में अगले तीन दिनों के दौरान अच्छी बारिश होने की संभावना है। इससे सभी जिलों में बारिश की कमी में एक हद तक भरपाई होने की उम्मीद है, जबकि अन्य पंद्रह जिलों में बारिश में कमी करीब चालीस फीसदी से ज़्यादा है। इनमें गोड्डा और साहेबगंज को छोड़कर संताल के अन्य चार जिले शामिल हैं। पाकुड़ में सबसे ज़्यादा इकहत्तर फीसदी और चतरा में इकसठ फीसदी तथा लोहरदगा में साठ फीसदी बारिश कम हुई है। सेना भर्ती रैली में पाँच जिलों के ग्यारह सौ चालीस अभ्यर्थी पहुँचे। सेना भर्ती रैली में सोमवार रांची के खेलगांव में अग्निवीर जीडी श्रेणी के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन हुआ। इसमें पाँच जिलों के ग्यारह सौ चालीस अभ्यर्थियों ने हिस्सा लिया है। इनमें गढ़वा, जामताड़ा, लोहरदगा, पूर्वी सिंहभूम और पाकुड़ जिले के अभ्यर्थी थे। रात में ही अभ्यर्थियों को स्टेडियम में प्रवेश कराया गया। सुबह में दौड़ के साथ अन्य शारीरिक परीक्षण में उन्हें हिस्सा लिया गया। इससे पहले सेना भर्ती रैली से संबंधित जानकारियाँ भी उन्हें दी गई। मौके पर अभ्यर्थियों को बताया गया है कि ऑनलाइन फार्म में उन्हीं दस्तावेजों को दर्शाएँ जो वास्तव में अभ्यर्थी के पास उपलब्ध हो। एनसीसी सर्टिफिकेट, खेलकूद प्रमाण पत्र या कोई अन्य प्रमाण पत्र जिससे अभ्यर्थियों को भर्ती परीक्षा में बोनस अंक का लाभ मिल रहा हो, वह होने से लाभ मिलेगा। भर्ती कार्यालय की ओर से वैसे अभ्यर्थी जो किसी कारण से एडमिट कार्ड नहीं निकाल पाए, एडमिट कार्ड सेना भर्ती कार्यालय द्वारा प्रदान किया जाएगा। सदन में कल्पना सोरेन की पहली स्पीच जमकर हुआ हंगामा। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र जारी है। मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने मानसून सत्र के दौरान मेडन स्पीच दी। भाषण के दौरान सदन के अंदर कल्पना सोरेन यह बार बार बोलती रही कि आप लोग सभी माननीय हैं, कृपया सभी बैठ जाए, मेरा पहला स्पीच है, कृपया बैठ जाए। इस बीच स्पीकर रविंद्रनाथ महतो भी हंगामा कर रहे पक्ष और विपक्ष से बैठने का आग्रह करते रहे। इसके बावजूद सदन में हंगामा जारी रहा।
स्पीकर के आग्रह पर कल्पना सोरेन ने भाषण देना शुरू किया। उन्होंने अपना भाषण शुरू करने से पहले सीएम हेमंत सोरेन और सदन के सभी सदस्यों का अभिवादन किया। उन्होंने कहा है कि झारखंड की जनता हेमंत सरकार के साथ खड़ी है। कल्पना ने कहा है कि टीवी चैनल, न्यूज एजेंसी और समाचार पत्र जो विचार छापते थे, आज चुप हैं। मणिपुर में जब आदिवासी महिला के साथ अन्याय हो रहा था तब केंद्र सरकार कहाँ थी। कल्पना ने यह भी पूछा है कि हेमंत सोरेन का पाँच महीना कौन लौटाएगा। कल्पना सोरेन के मेडन स्पीच के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सदन के अंदर मौजूद रहे। मुझे गलत आरोपों में जेल की सलाखों के पीछे डाला हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर प्रतिक्रिया व्यक्त की। उन्होंने कहा है कि मुझे गलत आरोपों में जेल की सलाखों के पीछे डाला गया। बहुत तरीके से सोरेन परिवार के ऊपर लांछन लगाए गए। हेमंत सोरेन ने आगे कहा है कि मेरी कीमती वक्त को भी इन लोगों ने बर्बाद किया। आज कितने लोग मुलाकात के लिए आ रहे हैं। लोग आवश्यकताओं और समस्याओं को लेकर मुझसे मिले। ये हमारा कीमती वक्त बर्बाद नहीं करते तो मैं अनगिनत समस्याओं का समाधान कर चुका होता। हेमंत सोरेन ने कहा है कि न्यायालय सर्वोपरि है, यह वो स्तंभ है जहां अंधकार नहीं होता। कुछ समूह ऐसे भी हैं जो न्यायालय के समय को बर्बाद करते हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि ऐसे लोग बेवजह उन लोगों को फंसाते हैं जो समाज में दलित, आदिवासी, पिछड़ों के हित में काम करने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे लोगों की आवाज़ को बंद करने के लिए ये अपनी शक्तियाँ का दुरुपयोग कर रहे हैं। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश से यह बात साबित होती है। झारखंड के नए राज्यपाल संतोष गंगवार पहुंचे रांची। झारखंड के मनोनीत राज्यपाल संतोष गंगवार मंगलवार को रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचे। एयरपोर्ट परिसर में मनोनीत राज्यपाल संतोष गंगवार का मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्वागत किया। इस मौके पर झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो, मंत्री रामेश्वर उरांव, मंत्री बन्ना गुप्ता, मंत्री बैद्यनाथ राम, मंत्री मिथिलेश ठाकुर, मंत्री हफीजुल हसन, मंत्री बेबी देवी, मंत्री दीपक बिरुआ, मंत्री दीपिका पांडे सिंह मौजूद थे। देवघर सड़क हादसे में रांची के कांवड़िए की मौत, चार घायल। देवघर में बड़ा सड़क हादसा हो गया है। सोमवार की देर रात कांवड़ियों से भरी कार अनियंत्रित होकर गड्ढे में जा गिरी, जिसमें एक की मौत हो गई है जबकि चार लोग घायल हैं। घटना देवीपुर थाना क्षेत्र के सत्संग भीरखी बांध पथ पर कलहोड़िया मोड़ पर स्थित पुल के पास की है। कार में सवार मृतक रांची के कांके रोड का रहने वाला अनिल कुमार 45 वर्षीय है। वहीं इनमें जिन चार लोगों के घायल होने की सूचना है उनके नाम कांके रोड के रहने वाले हर्षचंद्रा, सुदामा शाह, सोमलिया कुमार और पिस्का मोड़ के रहने वाले धीरज कुमार हैं। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए हर पंचायत में लगेगा शिविर। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के संचालन को लेकर कुकड़ू प्रखंड के सभी पंचायतों में तीन से 10 अगस्त 2024 तक सभी पंचायतों में शिविर आयोजित की जाएगी। वहां आवेदन प्राप्त होने के बाद सीएससी संचालकों द्वारा उसे ऑनलाइन जमा भी किया जाएगा।
इस योजना का लाभ निःशुल्क है। इसकी जानकारी कुकड़ू के प्रभारी प्रखंड विकास पदाधिकारी किक्कू महतो ने दी है। उन्होंने कहा है कि किसी भी तरह का फर्जी फॉर्म बेचने या इस योजना के नाम पर अवैध वसूली किए जाने की सूचना मिलने पर आरोपी पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस संबंध में उन्होंने मंगलवार को कुकड़ू प्रखंड कार्यालय सभागार में प्रखंड क्षेत्र के सभी मुखिया, पंचायत सचिव, आंगनबाड़ी सेविका एवं प्रज्ञा केंद्र संचालकों के साथ बैठक की है। संताल में बांग्लादेशी घुसपैठियों पर पाँच साल क्यों चुप रही डबल इंजन की सरकार? हेमलाल। Jharkhand के संताल परगना तथा बिहार व पश्चिम बंगाल के कुछ जिलों को मिलाकर केंद्र शासित प्रदेश बनाने की गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे की मांग पर राजनीति गरमा गई है। निशिकांत के बयान के विरोध में झामुमो ने साहेबगंज शहर में मंगलवार को रैली निकालकर प्रदर्शन किया। जिला अध्यक्ष शाहजहां अंसारी के नेतृत्व में रैली रेलवे जनरल इंस्टीट्यूट से निकालकर स्टेशन चौक, पटेल चौक, बाटा चौक, गांधी चौक, चौक बाजार, बड़ा धर्मशाला चौक, एसी रोड, बादशाह चौक, पटेल चौक होते हुए समाहरणालय पहुंची। यहां झामुमो कार्यकर्ताओं ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी व निशिकांत दुबे का पुतला भी दहन किया है। आवास बनाने के लिए गरीबों को मुफ्त बालू देगी हेमंत सरकार। राज्य सरकार गरीबों को मुफ्त बालू देगी। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के तीसरे दिन मंगलवार को सदन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यह घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि गरीबों को आवास बनाने के लिए राज्य सरकार मुफ्त बालू देगी। सदन में बालू के विषय पर कई बातें आई है। अबुआ आवास व प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर बनाने वालों को महंगे दाम पर बालू मिलने का मामला भी सरकार के संज्ञान में आया है। इसे देखते हुए सरकार ने यह निर्णय लिया है कि नॉन टैक्स पेयर, जो टैक्स नहीं देते, को बालू मुफ्त दिया जाएगा। आरोप प्रत्यारोप के बीच बजट पर कटौती प्रस्ताव के दौरान सरकार के उत्तर में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि 10 जून से 10 अक्टूबर तक बालू खनन पर रोक है। इसके बावजूद जेम पोर्टल पर बालू उपलब्ध है, जिसे आसानी से लिया जा सकता है। ओबीसी एकता अधिकार मंच का विधानसभा के समक्ष धरना। Jharkhand विधानसभा के समक्ष ओबीसी एकता अधिकार मंच Jharkhand प्रदेश के तत्वाधान में एक दिवसीय धरना का आयोजन किया गया। ओबीसी एकता अधिकार मंच के लोगों की ग्यारह सूत्री मांग है। ओबीसी एकता अधिकार मंच के केंद्रीय अध्यक्ष ब्रह्मदेव प्रसाद ने ग्यारह सूत्री मांगों को राज्य व केंद्र सरकार से पूरे करने की चेतावनी देते हुए कहा है कि हम Jharkhand राज्य में पचपन प्रतिशत की आबादी में निवास करते हैं और हमारे योगदान राज्य व केंद्र में विकास में अहम भूमिका होती है। ओबीसी का मतलब ऑर्गेनाइज बेस्ड कम्युनिटी होता है। हम खेती, किसानी, निर्माण, पशुपालन, व्यापार, नौकरी, उत्पादन, मछली पालन, कपड़ा बुनकर एवं अन्य कुटीर व घरेलू उद्योग सभी हम ऑर्गेनाइज तरीके से करते हैं। हम ग्रामीण क्षेत्र में रहकर भी देश की अर्थव्यवस्था का रीढ़ की हड्डी हैं।
Jharkhand के जेलों में बंद बारह हजार तीन सौ संतानवे कैदी अंडर ट्रायल। Jharkhand की जेलों में सत्तर फीसदी यानी बारह हज़ार तीन सौ संतानवे कैदी ऐसे हैं जो अंडर ट्रायल हैं, यानी जिनका मुकदमा चल रहा है। केवल तीस फीसदी कैदियों को ही सजा मिली है। यह दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। Jharkhand में कुल इकतीस जेल हैं, जिनमें सेंट्रल जेल सोलह, डिस्ट्रिक्ट जेल Hazaribagh में एक ओपन जेल और सात सब जेल हैं। इन जेलों में कुल सत्रह हज़ार सात सौ अठारह कुल कैदी बंद हैं। इनमें से बारह हज़ार तीन सौ संतानवे अंडर ट्रायल हैं और तिरपन सौ इक्कीस सजायाफ्ता कैदी भी बंद हैं। Jharkhand में अब तक महिला कैदियों के लिए अलग से जेल नहीं बनाया गया, जबकि पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल, बिहार में महिलाओं के लिए अलग से जेल है। धन्यवाद।